जय हिंद दोस्तों, सैनिक कर रहे हैं गुटबाजी और साथ में उन्होंने सरकार के सामने 8 मांगे रखी हैं। और 8 मांगों से पहले ये जो कल 2-3 दिन में मीटिंग चल रही वहां की मैं आपको खबर दिखाना चाहता हूं। देश के सैनिक हर आपदा में ढाल बनकर खड़े, परंतु केंद्र सरकार व रक्षा मंत्रालय हुआ खामोश, आंखों पर बांधी पट्टी है कैप्टन बालकराम शर्मा, जो कि वहां पर इस बात को लेकर कह रहे हैं कि हम जंतर मंतर पर बैठे हैं और वन रैंक वन पेंशन की विसंगतियों को लेकर हमने सारे प्रयास कर लिए, हमारे प्रयास पूरे विफल हुए हैं। हमारा और हमारी नीतियों का राजनीतिकरण होता है और उसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये लोग हमारी जवाब नहीं दे रहे हैं। 8 मांगे सरकार के सामने फ्रेश रखी हैं। उन 8 मांगों का विश्लेषण करने से पहले मैं ये बिल्कुल दिखाना चाहता हूं कि हम माननीय प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार से विनम्र निवेदन करते हैं कि वेटरन सैनिकों को इतना अनदेखा न करें, नहीं आने वाला कल को भारी पड़ जाएगा, मजबूर न करें। बहुत सारी चेतावनी दी है, बहुत सारी रिक्वेस्ट रिक्वेजिशन करी है और बहुत सारी बातों को इसमें लिखा गया है। दूसरा हेडिंग है कि देश की राजनीति ने बिगाड़ा देश का माहौल। हाँ जी दोस्तों, सीधा सीधा इसके लिए भी एक हमारे सैनिक संगठन ने पूरा पूरा कहा है कि आज देश की राजनीति और देश का माहौल बिगाड़ रही है। और बात करते हैं कि देश के veteran one rank one rank pension की मांग पर केंद्र सरकार व मीडिया खामोश, नेताओं की जुबान बंद। ना केंद्र सरकार बोल रहा है, ना आपका नेशनल मीडिया बोल रहा है, ना कोई नेता बोल रहा है। वन रैंक वन पेंशन की मांग पर देश का वेटरन सैनिक जंतर मंतर पर मीडिया खामोश, नेताओं मंत्रियों की जुबान अभी भी बंद। देश के वेटरन सैनिकों के साथ सौतेला व्यवहार क्यों किया जा रहा है? क्या कोई बड़ा गुनाह कर दिया है? अभी नहीं तो कभी नहीं, लोकसभा चुनाव में करेंगे वोट पर चोट, अभी नहीं तो फिर आगे सही। केंद्र सरकार मांगे जल्दी पूरा करती है तो चोट पर करेंगे वोट, फिर देंगे पूरा साथ। सैनिक एकता जिंदाबाद। देश की कनिष्क सैनिक युद्ध भी नारियों की पेंशन में जमीन आसमान का अंतर का हो रहा है विरोध। यानी इस प्रकार की आपकी ये न्यूज मैं दिखा रहा हूं। अब मैं आपके सामने लेके आता हूं कि आखिर वो कौन सी 8 मांगे हैं जिनसे यदि मांग लेती तो हमारे वन रैंक वन पेंशन में आपको फायदा होगा, जबरदस्त फायदा होगा। ये आपके लिए जरूरी है, हम सबके लिए जरूरी है। ये आरोप प्रत्यारोप था, अब आखिर मांगे क्या है? यानी ये मीटिंग हुई है कि वेटरन सैनिकों को भारी रोष, नाराजगी अनदेखी पड़ सकती है। यह पूर्व अध्यक्ष हिमाचल प्रदेश पूर्व सैनिक कल्याण विकास समिति यूनाइटेड फ्रंट, इसमें कैप्टन बालकराम शर्मा ने कहा है कि संयुक्त मोर्चा voice of ex serviceman society chairman Bir Bahadur Singh के साथ मीटिंग हुई। उन्होंने OROP के बारे में विस्तृत चर्चा की और नया ड्राफ्ट बनाने की बात की। उसमें 8 मांगे। पहली मांग है कि अभी जो एवरेज लिया है मिनिमम और मैक्सिमम का, जो उन्होंने एवरेज किया है, मीन किया है, उसके हिसाब से रैंक और लेंथ के हिसाब से डालिए। उन्होंने कहा है नहीं, कृपया औसत की बजाय OROP का निर्धारण आधार वर्ष के अधिकतम तीनों सेनाओं का रैंक वेटेज के साथ तीनों सेनाओं में सीधे प्रवेश, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन, अतिरिक्त वेतन वृद्धि, कोर्ट के आदेश पर पेंशन पाने वालों के आंकड़ों को निर्धारण OROP में लाया जाना चाहिए। उन्होंने सही कहा है कि यानी जो आपका बेस ईयर है उस साल सबसे ज़्यादा तीनों सेनाओं में किस मैक्सिमम रैंकों की है उस रैंक को आप आधार मानिए, इससे लोगों को फायदा होगा, इससे नहीं होगा कि आपने कम वाला ज़्यादा वाला का मीन किया। पहली चीज बिल्कुल सही है। दूसरा है कि सिपाही और उसके ऊपर के रैंक ऑनरी कमीशन तक उनको मौजूदा वेतन मैट्रिक्स से मैट्रिक्स अपग्रेड किया जाए, यानी जो मौजूदा उनका मैट्रिक्स है उससे वन अप करके आप दोगे तो उन्हें जरूर फायदा होगा। जेसीओ को वेतन मैट्रिक्स 8 में सिविल उनके समकक्ष राजपत्रित अधिकारी के अनुसार शुरू किया जाए। जो जेसीओ को राजपत्रित अधिकारी में शामिल न करके पीबीआर में किया गया, उनको पे मैट्रिक्स लेवल 8 के हिसाब से उनका जो पेंशन है संशोधन करिए और उनकी भी पेंशन बढ़ेगी। और एमएसीपी के बारे में कहा है कि जो आप अभी 8, 16 और 24 दे रहे हैं उसको 4, 8, 12 को प्रदान किया जाए, क्योंकि सेवा के प्रारंभिक अवधि 17 वर्ष की है, क्योंकि हम स्टार्टिंग है और ज़्यादा हम लंबी सर्विस नहीं करते हैं। इस प्रकार ये आपकी मांगे हैं। और सभी प्रकार की विकलांगता पेंशन को किसी भी हालत में अधिकारियों और जवान के बीच का जो अनुपात है 1:66 या 1:67 से अधिक नहीं होना चाहिए, जो चौथे और पांचवें वेतन आयोग के दौरान प्रभावी था। यानी जो चौथे और पांचवें वेतन में जो इनका रेशियो डिफरेंस था वही रेशियो डिफरेंस मेंटेन करना चाहिए। उन्होंने ये डिसेबिलिटी पेंशन के बारे में कहा है। और कहा है कि पीसीडीए सर्कुलर 503 के अनुसार न्यूनतम गारंटी लिबरलाइज फैमिली पेंशन को भी OROP तालिका में शामिल किया जाना चाहिए। न्यूनतम गारंटी पेंशन 1/1/2016 से 6 पे सीपीसी के दौरान तय पेंशन के अनुसार निर्धारित हो, ये लायबिलिटी पेंशन के लिए उन्होंने कहा है। पांचवा पॉइंट है साधारण पारिवारिक पेंशन सेवा पेंशन के बराबर हो, यानी फैमिली पेंशन और जो है आपकी सेवा पेंशन के बराबर हो। OROP उन सैनिकों को भी दिया जाए जो लोग 13 और इसके तहत डिस्चार्ज हुए हैं, क्योंकि शर्त 6 जून 2017 यानी 6 जून 2017 को फाइनल हुआ था कि प्रीमेच्योर को नहीं दिया जाएगा। उससे पहले 1 जुलाई 2014 और 6 जून 2017 के जो बीच वाले हैं उनको OROP 2 का लाभ दिया जाए। बिल्कुल सही है। जिस ट्रेड को 1 जनवरी 2016 से पहले 62 रुपए का एक्स पे मिल रहा है उस ट्रेड को भी 6200 दिया जाए 1/1/2016 से पहले सेवानिवृत्त हुए, तदनुसार OROP तालिका में संशोधन किया जाए, यानी टेबल नंबर 7 को हटाकर टेबल नंबर 8 के हिसाब से एक्स ग्रुप जो 62 है उसके उनमें दिया जाए।
और ये है उन्होंने कहा है दूसरा last point, ECHS, CSD, DGR, soldier board आदि में किसी भी रूप में मौजूद रैंक के आधार पर सभी प्रकार के भेदभाव को तत्काल हटाया जाए। यानी हम ECH जाते हैं, कैंटीन जाते हैं, वहाँ पर जो भेदभाव है यानी मूल रूप से उसको हटाया जाए। और ये है संयुक्त मोर्चा voice of ex serviceman society द्वारा ये ड्राफ्ट तैयार किया गया है और इसको किया जा रहा है, सरकार के समक्ष रखा जाएगा। और उन्होंने कहा है कि अफसोस की बात है, परंतु 28 लाख सैनिकों की अनदेखी और चुप्पी आने वाले समय पर बहुत भारी पड़ सकती है। समय का इंतजार रहेगा। जय हिंद दोस्तों। ये था अब वन रैंक वन पेंशन के ऊपर ये एक नया मोर्चा है, इसकी नई डिमांड है, नया तरीका है, वो मैंने आपके सामने दिया। धन्यवाद।